एक गाउं था, जहाँ दो दोस रहते थे, वे दोनों हमेशा गैर कानूनी काम ही करते थे, क्योंकि उस काम में उन्हें बहुत ज़्यादा मुनाफ़ा होता था, एक दिन शेहर से बहुत बड़ा व्यापारी उनसे मिलने आता है। एक बार काम हाथ में ले लिए तो फिर पीछे नहीं हट पाओगे। अरे सेट जी, आज तक हम किसी काम से पीछे हटे हैं क्या, आप बताईए क्या काम है, जो भी काम होगा हम दोनों उसे कर देंगे। मेरे पास विदेश से एक काम आया है, उन्हें पांस लीटर कोबरा सांप के जहर की जरूरत है, मुँ मांगे पैसे मिलेंगे, बताओ, घर पाओगे ये काम। अरे सेट जी, आप सठिया तो नहीं कहे, ये कैसी बात कर रहे हो, आपको पता भी है, एक सांप से केवल कुछ बूंज जहर ही मिलता है, तो पांच लीटर सांप का जहर कहां से लाएंगे इसके लिए तो बहुत सारे सांपों की जरूरत होगी, ये काम तो नामुम्किन लगता है सेट जी, अरे मुन्ना, तुने सुना, मुँ मांगे पैसे मिलेंगे, अरे बेवकूफ अगर हमने ये काम कर दिखाया, तो हम जिन्दगी भर आराम चे बैठ कर खाएंगे, जगीरा मुझे लगता है तुम भी सेट की तरह सठिया गए हो, जो बहकी बहकी बातें कर रहे हो, नहीं मुन्ना भाई, हमारे पास के जंगल में बहुत सारे सांप है, अगर हम उन सब को पकड़ लें, तो हम पांच लीटर जहर इकठा कर सकते हैं, अच्छा, और सांपों का जहर नि निकालने की चिंता मत करो, जहर निकालने का काम मैं खुद करवा लूगा, तुम बस सांपों को पकड़ने का काम कर दो, बाकी की जिम्मेदारी मेरी, ठीक है सेट जी, हमें मन्जूर है, लेकिन पांच लीटर जहर इकठा करने के लिए, कितने सांपों की जरूरत पड़ेग फिर आप जहर निकालने का काम शुरू करवा देना, ठीक, तो हमारा सौधा तै हुआ, मैं ठीक एक हफ़ते बाद अपने लोगों के साथ आऊंगा, फिर इतना बोल कर व्यापारी वहां से चला जाता है, जगीरा भाई, मुझे लगता है हमने ये काम पकड़ कर सही नहीं कि इस काम में बहुत ज़्यादा जोखिम है, अगर किसी सांप ने हमें डस लिया तो हमारा मरना तै है, तू डर मत यार, कुछ नहीं होगा, मेरे पास एक तरकीब है, आज रात को हम जंगल चलेंगे सांपों को पकड़ने के लिए, तुम तयार रहना फिर रात होने पर वे दोनों जंगल की ओर सांपों की तलाश में चल देते हैं, थोड़ी दूर चलने पर उन्हें कुछ सांप दिखाई देते हैं, तो देखो मुन्दा, वहां कुछ सांप है, चलो उन्हें पकड़ते हैं, लगता है आज ये मरवा कर ही छोड़ेगा, है फिर वे थोड़ी दूर जाते हैं और कुछ और सांपों को भी बाल्टी में कैज कर लेते हैं जगिरा भाई मुझे लगता है हमने सौ सांप पकड़ लिये हैं ये बाल्टी भी पूरी भर गई है अब इस बाल्टी का क्या करें? हम इन सांपों को अपने साथ गाउं नहीं ले जा सकते अगर किसी ने देख लिया तो सारी जिंदगी जेल में सड़ना पड़ेगा तुम सही कहते हो भाई, मेरे पास एक तरकीब है हम यहीं जंगल में एक गढ़्धा खोद देते हैं और इन सांपों को उस गढ़्धे में कैद कर देंगे फिर वे दुनों मिलकर एक बड़ा सा गढ़्धा खोदते हैं और सारे सांपों को उस गढ़्धे में डाल देते हैं और वापस अपने गाउं आज आते हैं फिर अगले दिन निना भाई, कल तो हमने खूब सारे सांप पकड़ लिये, अगर ऐसे ही हमें सांप मिलते रहे, तो हम एक हफते में पांच सो सांप तो पकड़ ही लेंगे. फिर पिछले दिन की तरह वह जंगल जाते हैं और बहुत सारे सांपों को पकड़ लेते हैं और उसी गड़े में कैज कर देते हैं इसी तरह एक हफ़ता बीच जाता है जगीरा भाई मुझे लगता है हमने 500 सांप इकठा कर दिये अब बस हमें सेठ का इंतजार करना है जो आकर इन सांपों का जहर निकलवाए फिर हम आला माल हो जाएंगे कुछ देर इंतजार करने पर उन्हें वह सेठ आता हुआ दिखाई देता है वह सेठ अपने साथ कुछ लोगों को भी लाता है मुन्ना और जगीरा मुझो उमीद है तुमने अपना काम बखुबी निभा दिया होगा हाँ सेड़ जी हमने तो अपना काम बखुबी कर दिया है अब आप जहर निकालने का काम करो और हमें हमारे पैसे दो फिर वे सब जंगल की ओर बढ़ने लगते हैं तभी अचानक से मौसम खराब हो जाता है बहुत तीज आंधी आने लगती है अरे चकीरा भाई ये तो बहुत बड़ा तूफान लगता है आज तक मैंने इतना बड़ा तूफान नहीं देखा मुझे लगता है हमें इस तूफान के दीच जंगल में नहीं जाना चाहिए पूरे आसमा में सांप दिखाई दे रहे हैं लेकिन ये इतने सारे सांप आकाश को अपने साथ हवा में उड़ा लिया है भाई मेरी मां कहती थी जो चीज उपर जाती है वो नीचे जरूर आती है वो देखो सांप नीचे गिर रहे हैं अरे मर्गे रहे ये तो सांपों की बारिश शुरू हो गई देखते ही देखते सांपों की बारिश होने लगती है हर जगा सांप की सांप किरने लगते है अरे मर्गे रहे इस सांप को मेरे गले से निखा लो अरे मर्गे रहे अरे ये मुझे दस लेगा प्रोई तोई इसमें मेरे कले से निकालो आरे मर गया रे अरे भागो अपनी जान बचा के भागो ये सांप आज किसी को नहीं छोड़ेंगे अरे जगीरा भाई भागो भागो फिर वे सब भागने लगते हैं सब गाउवाले सांपों की बारिश होती देख अपने अपनी घरों के अंदर खुच जाते हैं पिर एक सांप उस व्यापारी को डस लेता है पिर कुछ गाउवाले उन सांपों को मारने लगते हैं अरे मारो इन सांपों को नहीं तो ये किसी को जिन्दा नहीं छोड़ेंगे अरे ललन चाचा रुको रुको इने मारो नहीं इसने थोड़ी देर पहले मेरी गाय को डसा था लेकिन उसे कुछ नहीं हुआ, मुझे लगता है ये सारे सांप जहरीले नहीं है हमें इने मारना नहीं चाहिए अरे बाबेटा, हम कैसे मानने कि ये जहरीले नहीं है अगर इसने मुझे काटा और मैं मर गया तो उसकी जिम्मेदारी कौन लेगा? ठीक है, अगर ऐसी बात है तो सबसे पहले मैं इस सांप को उठाता हूँ फिर वह बच्चा उस सांप को उठाता है और उसे जंगल की ओड ले जाता है सब गाउवालों की आँखे फटी की फटी रह जाती है और वह बच्चा थोड़ी देर में सांप को पास में छोड़ कर आ जाता है उस बच्चे की हिम्मत को देख, बागी गाउवालों में भी हिम्मत आ जाती है और वे सब लोग सांपों को मारना बंद कर देते हैं और उन्हें उठा कर वापस जंगल छोड़ कर आने लगते हैं कुछी देर में सारे सांप वापस अपनी जगर पर पहुँचने लगते हैं वहीं दूसरी तरफ उस सेट को भी एक सांप काट चुका होता है है सांप देवता करके अपना जहर वापस चूस लो मैं वादा करता हूँ आज के बाद किसी भी जानवर की तसकरी नहीं करूँगा मैं सारे खैर कानूनी काम छोड़ दूँगा बस बस अपना सारा जहर वापस चूस लो अरे सेट जी रोना बंद करो कुछ नहीं होगा तुमें ये सारे सांप जहरीले नहीं है इनके काटने से किसी को कोई नुकसान नहीं हुआ है आपको भी कुछ नहीं होगा अच्छा मुन्ना और जगीरा आज के बाद मैं कोई भी गैर कानूनी काम नहीं करूँगा तुम ये सब गलत काम छोड़ दो आप सही कहते हैं सेट जी अगर ये साप जहरीले होते तो ना जाने आज कितने लोगों की जान चली जाती मुझे भी लगता है आज से हमें मेहनत करके ही रूजी रूटी खमानी चाहिए ठीक है भाई अगर तुम आज के बाद कोई गलत काम नहीं करोगे तो मैं भी ये काम करना छोड़ देता हूँ हम इस सापों से दूरी बना कर रखनी चाहिए लिकिन उन्हें मारना नहीं चाहिए क्योंकि हर साप जहरीला नहीं होता ये कहानी कहीं ना कहीं अगर आपकी दिल को छुए तो प्लीज लाइक जरूर कीजेगा Humanity should be our race Love should be our religion Thanks for watching